Everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आज के इस वीडियो में हम पॉलिटी में उद्देशिका और राष्ट्रीय प्रतीकों को देखने वाले हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी बधाइयाँ। मेरे इस चैनल पर 60% गर्ल्स हैं एंड 40% बॉयज़ हैं, तो उन 60% गर्ल्स के लिए मैं प्रे करूँगी गॉड से कि वो अपने जीवन में सफलता प्राप्त करें और उस सफलता को प्राप्त करने में उनके भाई उनका योगदान दें। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं उद्देशिका को। आपको यहाँ पर हेडिंग कर लेनी है उद्देशिका। क्या उद्देशिका? आज आपको उद्देशिका से संबंधित जितने भी डाउट होंगे वो सभी क्लियर हो जाएंगे। मैं आपको उद्देशिका को बहुत अच्छे से समझा दूंगी। जब हम बात करते हैं उद्देशिका की तो आपको कुछ पॉइंट समझने होते हैं। सबसे पहला आपको ये समझना होगा कि ये जो उद्देशिका है ये किस तरीके से उद्देशिका हमारी स्वीकृत की गई संविधान में। इतनी आसानी से उद्देशिका को भारतीय संविधान में स्वीकृति नहीं मिली थी। इसके लिए कई सारे विवाद हुए, वो आप आगे देखेंगे। सबसे पहले आपको याद रखना है हमारे नेहरू जी द्वारा संविधान सभा में, उस टाइम क्या था, संविधान सभा थी जो सारे के सारे निर्णय लेती थी। तो नेहरू जी के द्वारा संविधान सभा में 13 दिसंबर, भूलना नहीं है डेट को, बिल्कुल भी नहीं भूलना है। जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आपको मैं बोल देती हूँ। यहाँ पर 13 भी याद रखना है, दिसंबर भी याद रखना है और 1946 तो याद रखना ही है। 13 दिसंबर 1946 को आपके नेहरू के द्वारा जो है एक उद्देश्य प्रस्ताव जो है प्रस्तुत किया गया। क्या उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया? किसके द्वारा? नेहरू जी के द्वारा। ठीक, अब आपको ये समझना होगा कि जब कभी भी आप अपने पापा से कोई भी चीज़ मांगते हैं तो पहले आप प्रस्ताव रखते हैं अपना कि पापा मुझे वो चीज़ चाहिए, तो पापा तुरंत नहीं दिला देते। पहले हम अपनी बात रखते हैं पापा के सामने, यानी कि हमने प्रस्ताव रखा, बात रखी अपनी। उसके बाद हमारे पिताजी जो हैं उस पर विचार करते हैं। विचार करने के बाद एक दो दिन निकल जाते हैं, 3 दिन निकल गए, उसके बाद हमें वो चीज़ दिलाई जाती है, है ना। जब हम कोई बड़ी चीज़ मांगते हैं तो ऐसा ही होता है। तो ऐसा ही आपको याद रखना है कि उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया गया आपका कब? 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव जो था इसको प्रस्तुत किया गया था मात्र। फिर क्या हुआ आपका 22 जनवरी, कब की बात है ये? ये 22 जनवरी 1947 की बात है कि 22 जनवरी 1947 को नेहरू जी के द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव को ही उद्देशिका के रूप में संविधान सभा द्वारा स्वीकृत कर लिया गया। ठीक, तो ये आपको याद रखना है कि 22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव को ही उद्देशिका के रूप में भारतीय जो आपकी संविधान सभा थी इन्होंने स्वीकार कर लिया। ये अभी भारतीय संविधान सभा की बात चल रही है भाई, हम संविधान की बात नहीं कर रहे, हम संविधान सभा की बात कर रहे हैं। संविधान सभा लाइक हमारे मतलब माता पिता की तरह है। उस टाइम पहले क्या होता था, संविधान सभा थी, तो हमें संविधान सभा में प्रस्तुत करनी पड़ती थी चीज़ें। जब वो स्वीकृति देती थी तब जाके हमारे संविधान में वो चीज़ें ऐड होती थी। ऐसे ही जैसे मैं आपको अभी सब समझाई हूँ कि पहले हम अपने पिताजी से परमिशन लेते हैं, हम अपना प्रस्ताव उनके सामने रखते हैं कि पिताजी हमें वो चीज़ चाहिए है, उसके बाद हमारे पिताजी विचार करते हैं, तब हमें वो चीज़ दिलाई जाती है। इसी प्रकार आपको समझना है, ठीक। तो ये जो है संविधान सभा द्वारा आपकी उद्देशिका को जो है कब आपका स्वीकृत किया गया, याद रखिएगा 22 जनवरी 1947, यानी कि उद्देश्य प्रस्ताव ही क्या बना था, उद्देशिका। न जाने कितनी एग्जाम में आपसे ये डेट पूछी जाती हैं कि आपके नेहरू जी के द्वारा संविधान सभा में किस तिथि को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया, किस तिथि को संविधान सभा द्वारा उद्देशिका को स्वीकृत किया गया, क्या उद्देश्य प्रस्ताव ही उद्देशिका बना या नहीं बना, इस तरीके के प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं। हो गया ये, अभी आपने ये दोनों डेट समझ ली। अब बात आती है कि आपकी जो उद्देशिका है वो अपने नागरिकों को तीन प्रकार के न्याय देती है। इन न्याय को याद करना सिंपल नहीं होता है, तो मैंने इसके लिए ट्रिक बनाई है, एस ए आर, आपको लिख लेनी है ट्रिक। हमारे नागरिकों को जो स-, जो हमारी उद्देशिका है वो तीन प्रकार के न्याय देती है। एक तो है हमारा एस का मतलब है सामाजिक, कौन सा? सामाजिक न्याय। ई का मतलब है हमारा आर्थिक न्याय, क्या? आर्थिक न्याय। आर का मतलब है हमारा राजनीतिक न्याय, कौन सा? राजनीतिक न्याय, ठीक। ये हैं आपके तीन प्रकार के न्याय जो उद्देशिका आपके, आपको देती है, सभी नागरिकों को देती है। परीक्षा में प्रश्न अक्सर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा न्याय हमारी उद्देशिका में वर्णित नहीं है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय, धार्मिक न्याय। तो हमें धार्मिक न्याय का वर्णन नहीं किया गया है। आपको याद रखना है कि उद्देशिका में सामाजिक न्याय की बात की गई है, आर्थिक न्याय की और राजनीतिक न्याय की। I hope आप इसको समझ गए होंगे। अब आपको यहाँ पर ये समझना है कि उद्देशिका जो है हमारी किस तरीके से संविधान का भाग बनी। इतनी आसानी से उद्देशिका को स्वीकार नहीं किया गया था। इसके लिए एक बहुत ही फेमस वाद है जिसका नाम है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद, जो कि आपका 1973 में हुआ था। अब हम समझने वाले हैं कुछ वादों को जो कि आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। तीन वाद आपको याद रखना है उद्देशिका से संबंधित। पहला आपको याद रखना है बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। अभी नीचे आपको सब लिखा मिल जाएगा, बस आपको अभी सुनना है। बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, ठीक। दूसरा वाद आपको याद रखना है वेरुवादी वाद। कौन सा? वेरुवादी वाद, जो कि आपके 1960 में हुआ था। कब? 1960 में। तीसरा very very important Kesavananda Bharati ji का, इन्होंने तो हमारे पूरे ही संविधान को पलट दिया था, इनका बाद आपको नहीं भूलना है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, केरल केरल राज्य। ये कब हुआ? ये आपका 1973 में हुआ था। तो ये बात आपको याद रखना है। अब यहाँ पर जानने वाले हैं हम कि बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया में कहा, क्या कहा गया। ये समझते हैं ना आप लोग, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, इसका मतलब क्या है? मतलब एक साइड हमारे ये हैं और दूसरी साइड हमारे ये हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना होगा, इतनी चीज़ें पता होनी चाहिए कि हमारा इसका मतलब क्या है। लिखा तो हमने पढ़ लिया, बोम्मई एक साइड है, यूनियन ऑफ इंडिया हमारे एक साइड है, ठीक है। तो बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया बाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि संविधान का भाग जो है उद्देशिका है। इन्होंने कहा कि उद्देशिका संविधान का भाग है। बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया ने ऐसा कहा सिर्फ, ठीक है, अभी हुआ नहीं है, संविधान का भाग अभी बनाया नहीं गया, बस इन्होंने एक धारणा प्रस्तुत की। किसने? बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। फिर ये बेरूबारी वाद आ गया। बेरूबारी वाद में ये कहा गया है कि बेरूबारी वाद कहता है कि उद्देशिका को संविधान का अंग नहीं माना गया। इसमें इन्होंने कह दिया कि उद्देशिका भारतीय संविधान का अंग नहीं है। फिर हमारे केशवानंद भारती जी आ गए। बस यहाँ से जो है आपके संविधान में नए चैप्टर जुड़ गए। तो इनका जो योगदान है वो बहुत ही बड़ा योगदान है केशवानंद भारती जी का। आपको याद रखना है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद कब हुआ। सबसे पहला तो यही याद रखना है कि 1973 में हुआ। केशवानंद भारती बनाम आपका जो केरल राज्य वाद है, इसमें उद्देश्य का जो प्रस्तावना थी इसको संविधान का भाग स्वीकृत कर लिया गया, इसमें जो है स्वीकृति मिली। यही आपसे पूछा जाता है कि कौन से बाद में भारतीय संविधान में आपकी उद्देशिका को स्वीकृत किया गया, तो वो है हमारा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। इन्होंने कहा कि प्रस्तावना हमारे भारतीय संविधान का भाग जो है स्वीकृत कर लिया गया। ठीक, एक और वाद आपको याद रखना होगा, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य। ठीक है, तो यहाँ पर मैं फोर्थ वाला लिख देती हूँ, गोलकनाथ, गोलकनाथ, गोरख नहीं है, नहीं तो आप लोग सोचो गोलकनाथ ही है। ठीक है, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, पंजाब राज्य। ये क्या कहते हैं, इस बात में क्या हुआ, इसमें हुआ कि उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा गया। तो ये पूछा जाता है कि किस बाद में आपकी उद्देशिका को भारतीय संविधान का मूल आत्मा कहा गया, तो ये है हमारे गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य। लिख लीजिएगा, संविधान का, संविधान की मूल आत्मा कहा गया, मूल आत्मा कहा गया। ठीक, ये आपको यहाँ पर समझना था। अब आप लोग देख लीजिए एक एक चीज़ को, यहाँ पर जो लिखा गया है उन सभी चीज़ों को समझ लेते हैं क्या कहा गया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। 22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव को ही उद्देशिका के रूप में स्वीकृत कर लिया गया है। ये दोनों डेट देखिए आपको भूलना नहीं है, मैं तो बता दे रही हूँ, जो महत्वपूर्ण है वो आपको फिर याद रखना है।
उद्देशिका अपने नागरिकों को तीन प्रकार के न्याय देती है, मैंने बताया एस ए आर, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। फिर है आपका बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया बाद, जिसमें कहा गया है उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है। बेरुबारी बाद 1960 में कहा गया है कि उद्देशिका को संविधान का भाग नहीं माना गया था। प्रस्तावना उद्देशिका को संविधान का भाग केशवानंद भारती केरल राज्य बाद में स्वीकृत किया गया, इनको नहीं भूलना है आपको। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य प्रकरण में कहा गया है कि उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा गया। ठीक है, आगे आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है जो कि आपसे एग्जाम में सीक्वेंस पूछ लिया जाता है हमसे। आपको यहाँ याद रखना है कि भारतीय संविधान में प्रस्तावना के शब्दों का क्रम, तो शब्दों का जो क्रम होता है वो इस तरीके से होता है: सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। क्या होता है? सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ठीक, या गणतंत्र आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये आपको याद रखना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है। आपको चार क्रम दे दिए जाएंगे। पहला है गणतंत्र, जनवादी, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, सार्वभौम, सत्ता संपन्न। ऐसे ही आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिनमें से यही आपका जो है सीक्वेंस सही होगा, आपको याद रखना है। ठीक, फिर मैंने लिखा है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और कौन सा अखंडता शब्द, कौन सा अखंडता शब्द को मूल संविधान में जोड़ा गया था। आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है, महत्वपूर्ण है आपके लिए। अब हम आगे पढ़ने वाले हैं राष्ट्रीय प्रतीकों को। राष्ट्रीय प्रतीक में सबसे पहले आपको देखना है आपका प्यारा झंडा। ठीक, अगर हम अपने राष्ट्रीय झंडे की बात करें तो राष्ट्रीय झंडे के जो रंग हैं और उनके मध्य में जो चक्र है, जो सर्कल है, जो आप देखते होंगे, इस सर्कल के महत्व का जो वर्णन है वो राधा कृष्णन जी द्वारा संविधान सभा में किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है कि झंडे के जो कलर हैं, जो अभी आप तीन कलर वर्तमान में देखते होंगे अपने प्यारे झंडे में, और इसमें बीच में आपको एक चक्र दिखता होगा, तो उस चक्र का जो महत्व है कि इस चक्र का महत्व क्या है, ये कलर कौन से हैं, इन कलर और इन चक्र का जो महत्व है ये हमारा राधा कृष्णन जी के द्वारा संविधान सभा में किया गया था। तो लिख लीजिएगा जो मैंने बोला है इसको कि राधा कृष्णन जी के द्वारा, कृष्णन द्वारा वर्णन किया गया। ठीक है, याद रखना है। मैं फिर से बोल देती हूँ, राष्ट्रीय झंडे के रंगों और उनके मध्य के चक्र के महत्व का वर्णन डॉक्टर राधाकृष्णन द्वारा संविधान सभा में किया गया। ठीक है, आपके जो राधाकृष्णन जी हैं इन्होंने बताया जो ऑरेंज कलर होता है, भगवा या केसरिया जो रंग आपको दिखता है, मैं लिख देती हूँ भगवा या केसरिया रंग, ये क्या आपका रिप्रेजेंट करता है? ये त्याग या निस्वार्थ भावना का प्रतीक होता है। किसका? त्याग या निस्वार्थ भावना, ये पूछा जाता है आपसे, लिख लीजिएगा, ठीक है। निस्वार्थ भावना किसका प्रतीक है हमारा भगवा रंग? तो निस्वार्थ भावना और त्याग का प्रतीक है, ठीक। अब हम बात करते हैं हमारे झंडे के जो मध्य में सफ़ेद रंग है उसकी। सफ़ेद रंग हमारा किस चीज़ का प्रतीक है? तो सफ़ेद रंग आपको याद रखना है कि ये जो है हमें सच्चाई के पथ पर चलने और अच्छे आचरण की प्रेरणा देता है, ठीक है। हमें सच्चाई के मार्ग पर चलने और, और क्या कहता है? अच्छे आचरण की प्रेरणा देता है। किसकी? अच्छे आचरण की प्रेरणा देता है। आचरण, आचरण लिखा है, ठीक है, की प्रेरणा देता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ग्रीन कलर की, ग्रीन क्या दर्शाता है? तो हरा रंग आपको याद रखना है कि जो हमारे झंडे में हरा रंग है वो हमारा दर्शाता है मिट्टी और वनस्पतियों के साथ हमारे संबंध को, ठीक है। हरा रंग क्या दर्शाता है? मिट्टी और वनस्पतियों के साथ हमारे संबंध को, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखना है कि ग्रीन कलर क्या रिप्रेजेंट करता है, किस चीज़ का प्रतीक है, भगवा केसरिया किसका प्रतीक है और हमारा जो है सफ़ेद रंग किसका प्रतीक है। और सफ़ेद रंग के बीच में जो आपका अशोक चक्र है वो धर्म के राज का प्रतीक होता है, आपको ये भी याद रखना है। ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है? तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात याद रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये पूछा गया है एक बार एग्जाम में। लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात होता है वो थ्री इस टू टू होता है, ठीक है। आयताकार होता है ना, तो ये थ्री इस टू टू का इसमें रेशियो होता है, ठीक। और ध्वज के बीच में आपको एक पट्टी दिखेगी, इसमें एक नीला चक्र होता है। हमारा जो ध्वज है इसमें चक्र किस कलर का होता है? ये नीला होता है, काला मत कर देना आप लोग इसको, नीला होता है जिसमें आपकी ट्वेंटी फोर तीलियां होती हैं। कितनी? चौबीस तीलियां होती हैं, ठीक है। और इसका प्रारूप अशोक के, अम, सारनाथ के अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। और ये किसका प्रतीक होता है? ये जो चक्र है ये हमारा न्याय का प्रतीक है। सब कुछ आपको लिखना है। मैं फिर से बोल देती हूँ कि ध्वज के बीच में पट्टी में एक नीला चक्र है जिसमें चौबीस तीलियाँ हैं। इसका प्रारूप सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। यह न्याय का प्रतीक है। आगे आपको देखना है कि पिंगाली वेंकैया द्वारा जो आपका राष्ट्रीय ध्वज है इसको तैयार किया गया। किसके द्वारा? पिंगाली वेंकैया जी के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को तैयार किया गया है। और भारतीय संविधान में आपकी संविधान सभा जो है इनके द्वारा 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रीय ध्वज के वर्तमान स्वरूप को स्वीकृत किया गया। यही आपसे परीक्षा में पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में आपकी जो संविधान सभा है इन्होंने कब आपके राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकृत किया, तो आपको याद रखना है 22 जुलाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा द्वारा आपके राष्ट्रीय ध्वज के वर्तमान स्वरूप को स्वीकृत किया गया। ठीक है, आगे हम देखने वाले हैं भारत का राज्य चिन्ह। भारत का राज्य चिन्ह जो है वो सारनाथ स्थित अशोक के स्तंभ की अनुकृति है और भारत सरकार द्वारा इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया। क्या महत्वपूर्ण है आपके लिए? तो डियर स्टूडेंट्स आपके लिए ये लाइन महत्वपूर्ण है कि कब इनको अपनाया गया है और कहाँ से लिया गया है। किस कहाँ से लिया गया है? सारनाथ स्थित अशोक के स्तंभ से इसको लिया गया है। 26 जनवरी 1950 को इसे भारत सरकार के द्वारा अपनाया गया। और इस पर नीचे देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, जो मुंडकोपनिषद से लिया गया। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि किस लिपि में सब सत्यमेव जयते लिखा है, तो देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा है, जो मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ठीक है, आगे है जनगण मन। जनगण मन के बारे में आपको याद रखना है कि इसकी अवधि क्या है, मतलब कितने समय में आपको इसको गा लेना है। ऐसा नहीं है कि आप बस दो मिनट गा रहे हैं, पाँच मिनट, ऐसा नहीं होता है। इसको 52 सेकंड में आपको ख़त्म करना पड़ता है। कितने? 52 सेकंड में आपको ख़त्म करना ही पड़ता है। ठीक, राष्ट्रगान जो है आपका जनगण मन 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया। यही पूछा जाता है कि जनगण मन को आपके राष्ट्रगान को जो है कब संविधान सभा द्वारा आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया, तो 24 जनवरी 1950। पिछली बार का जब आप टेट पैट का पेपर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ऐसा प्रश्न आया था आपका। तो यहाँ पर आपको देखना है कि यह महत्वपूर्ण है, आपका 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा आधिकारिक रूप से इसे अंगीकृत किया गया और इसके गायन की अवधि क्या है, 52 सेकेंड्स है। ठीक है, आगे आपको ये देखना है कि सबसे पहले आपके राष्ट्रगान को कब गाया गया था। तो मैंने आप सभी को जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पढ़ाया था हिस्ट्री में, तो वहाँ पर आपको पढ़ाया गया ये सारी चीज़ें। 27 दिसंबर 1911, कब? 27 दिसंबर 1911, याद करना है, इसको भूलना नहीं है आपको। 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया था। यह रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गीतांजलि से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा जो रचित पुस्तक है जिसका नाम है गीतांजलि, उससे लिया गया है आपका जनगण मन। ओके, कब गाया गया पहली बार? 1911 में आपका गाया गया था, दिसंबर 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। कहाँ से लिया गया है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा रचित जो आपकी है गीतांजलि, इससे इसको लिया गया है। भूलना नहीं है, जैसे आप अपना बर्थडे नहीं भूलते ना, ऐसे ही आपको ये नहीं भूलना है। ठीक है, आगे है आपका वंदे मातरम। देख लेते हैं वंदे मातरम को। वंदे मातरम आपका वर्ष 1950 में भारत के राष्ट्रीय गीत के रूप में अंगीकृत किया गया। हमारा राष्ट्रीय गीत कौन सा है? आप कहेंगे वंदे मातरम। राष्ट्रगान कौन सा है? जनगणमन। कंफ्यूज नहीं होना है, ये राष्ट्रीय गीत है। क्या है? ये हमारा राष्ट्रीय गीत है, ठीक है, जबकि जनगणमन हमारा राष्ट्रगान है। तो 1950 में भारत के राष्ट्रीय गीत के रूप में इसे अंगीकृत किया गया। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है। न जाने कितनी बार एग्जाम में ये पूछा गया है कि आपका राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम जो है किसके द्वारा लिखित पुस्तक आनंद मठ से लिया गया है, तो आपको याद रखना है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। आपको किसी तरीके से भी प्रश्न पूछा जाए आपका आंसर तैयार होना चाहिए अब, ठीक है। नोट करिए, रिवीजन करिए, ये बेस्ट है आपके लिए। नेक्स्ट है, इसे 1896 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। तो इसे सबसे पहले कब गाया गया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1896 के, कब? 1896 के अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। जबकि आपके राष्ट्रगान को कब? दिसंबर 1911, दिसंबर 1911, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहती हूँ, जब मैं आपकी हिस्ट्री पूरी ख़त्म करवा दूंगी तो आप ए फोर साइज के दो तीन पेज लेना, उन दो तीन पेज पर जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट डेट हैं, ठीक, कि वंदे मातरम को कब स्वीकार किया गया और इनको कब गाया गया, या फिर राष्ट्रीय गीत के बारे में, या फिर कोई सी भी ऐसी डेट, कोई सा भी चार्टर एक्ट है, इन सभी के बारे में आपको लिखना है ए फोर शीट पर और अपने सामने चिपकाना है, ये तभी याद होंगे, नहीं तो आप बहुत बहुत प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे, ठीक। याद रखिएगा कि 1896 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में इसे पहली बार गाया गया था। अब हम देखने वाले हैं अपना जो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है उसको। तो भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है वो 22 मार्च 1957 को अपनाया गया था। कब? 22 मार्च 1957 को इसे अपनाया गया था, ठीक है। इसकी शुरुआत जो है चैत्र माह से होती है। किससे होती है? चैत्र माह से होती है। तो शुरुआत कहाँ से होती है हमारे भारतीय कैलेंडर की अगर देखा जाए तो चैत्र माह से होती है। और अंतिम माह कौन सा होता है? अंतिम माह होता है फागुन, तो इसको फाल्गुन बोलते हैं। एक बार मैं आपको बता देती हूँ जो आपके हिंदी माह के जो नाम होते हैं किस तरीके से होते हैं, आपको याद नहीं रखना है, आपको बस चैत्र माह याद रखना है। इससे शुरुआत होती है, इससे शुरुआत होती है और अंत कहाँ पर होता है? अंत आपका फाल्गुन पर होता है। वैसे मुझे इनके नाम याद हैं, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विनी, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन। तो इस तरीके से आपके मंथ के नाम होते हैं। हिंदी में देखा जाए बहुत ही कम लोगों को पता होते हैं, बट।
हिंदी मंथ के नाम सुनकर बोलकर मुझे एक चीज़ याद आई है, एक इंसिडेंट है, अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। बहुत फ़नी इंसिडेंट है। मैं और मेरा भाई एक ही स्कूल में पढ़ाई करते थे, तो हम लोग गाँव से सीधा गए थे टाउन में पढ़ने के लिए। तो वहाँ पर एडमिशन हम लोग का हो गया, कुछ दिन हम लोग वहाँ पढ़े। तो एक टीचर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक थे और उस टाइम बहुत पिटाई भी होती थी। अभी ये सब चीज़ें बंद हो चुकी हैं, अब कोई एक बच्चों को नहीं मारता पीटता। तो मेरे भाई से बोला गया कि चाय कैसे बनती है ये बताओ। तो मेरे भाई को नहीं पता था कि चाय कैसे बनती है, तो उसने बोला कि सर मुझे तो नहीं पता। तो उसको बहुत पीटा गया। जब वो घर आया तो उसने ये इंसिडेंट घर में मम्मी को बताया, मम्मी ने पापा को बताया। उसके बाद मेरे पापा टीचर से मिलने गए कुछ दिनों बाद, तो उन्होंने टीचर से बोला कि अच्छा एक काम करिए सर, एक बार आप ही बताइए जो आपके हिंदी में महीने होते हैं उनके नाम बता दीजिए, कम से कम तीन महीनों के नाम ही बता दीजिए आप। तो टीचर ने नहीं बता पाया। तो मेरे पिताजी ने कहा कि जिस तरीके से आपको ये चीज़ें बताना टफ़ है, उसी तरीके से एक छोटे बच्चे को चाय बनाना टफ़ होगा, उसको नहीं आता है। तो ये होता है मतलब कि हिंदी में जो मंथ होते हैं बहुत ही कम लोगों को पता होते हैं, बट आपको पता होने चाहिए, ठीक है। सो ये तो एक इंसिडेंट था। नेक्स्ट है आपसे राष्ट्रीय नदी। राष्ट्रीय नदी जो है आपकी गंगा को घोषित किया गया कब? 2008 में। बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है आपसे कि आपकी जो गंगा नदी है इनको राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया, तो आपका घोषित किया गया था 2008 में। कुछ चीज़ें मैं आपको अपनी तरफ से बताना चाहती हूँ, क्योंकि मैं ऑनेस्टली बताऊँ मैं आप लोगों के मामले में बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकती, एक मेरा जुड़ाव है आपसे, तो मैं आपको कुछ चीज़ें बता देती हूँ। जैसे आपके भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? आप कहेंगे मैम कमल है, तो ये तो आपको पता है, लेकिन जो ये कमल है ना, इसका वैज्ञानिक नाम, मतलब जो इनका वानस्पतिक नाम होता है वो क्या है? तो वानस्पतिक नाम आपको याद रखना है नेलम्बो न्यूसीफेरा। क्या? नेलम्बो न्यूसीफेरा, ठीक है, लिख लीजिएगा आप लोग एक जगह, महत्वपूर्ण है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लें, कभी भी कुछ भी पूछ लिया जा रहा है आजकल तो। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आप कहेंगे कि हमारा जो फल है वो है आम, ठीक है, आम सबको पसंद है। आम का जो वानस्पतिक नेम है वो है मेंजीफेरा इंडिका। क्या है? मेंजीफेरा इंडिका, मेंजीफेरा इंडिका। क्या है? मेंजीफेरा इंडिका। अगर हम बात करें राष्ट्रीय वृक्ष की, तो वृक्ष में है हमारा बरगद। क्या है? बरगद। बरगद का वानस्पतिक नाम क्या है? फिकस वेंगालिसिस। क्या है? फिकस वेंगालिसिस। एक दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएंगे, इतना टफ नहीं है। फिकस वेंगालिसिस, ठीक है। अगर हम बात करें हमारा राष्ट्रीय पशु, तो हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है? हमारा राष्ट्रीय पशु है बाघ। क्या है? बाघ। बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? पैंथेरा टाइग्रिस। क्या है? पैंथेरा, पैंथेरा टाइग्रिस।
ठीक है, अगर हम बात करें हमारी राष्ट्रीय जलीय जीव, महत्वपूर्ण है, मैं नहीं बता पाई हूँ, अब मैं आपको बता देती हूँ। राष्ट्रीय जलीय जीव, राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? तो आपका तुरंत आंसर आएगा डॉल्फिन। वेरी गुड, डॉल्फिन। ठीक, डॉल्फिन। डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम क्या है ये आपको याद रखना है, प्लेटानिस्टा गैंगेरिका। क्या है? प्लेटा निस्ता, ठीक है, निस्ता, प्लेटानिस्टा गैंगेरिका। ठीक, तो ये आपका राष्ट्रीय जलीय जीव हुआ। एंड मोर जो है हमारे राष्ट्रीय पक्षी हैं जिनका वैज्ञानिक नाम जो है वो है पावो क्रिस्टेसस। ठीक, इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है और परीक्षा में प्रश्न इधर ही से बनेगा अगर आपके राष्ट्रीय प्रतीक से बनेगा। आशा करती हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। रिक्वेस्ट आपसे एक ही रहती है एज यूजुअल कि बस ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दिया करिए, उसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए आप सबसे। Thank you so much. Rakhi को एंजॉय करिए, घूमिए फिरिए और बहुत सारी मिठाइयाँ खाइए। Thank you.